कि मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, अगर यही हाल रहा तो ब्राह्मण भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं सपोर्ट करेंगे। ये जो सरकार है एकदम जाति विरोधी, ब्राह्मण विरोधी और इंसानियत विरोधी है। जो लोग गलत अफवाह फैलाते हैं कि samajwadi party में ब्राह्मणों की या किसी वर्ग की नहीं है, वो एक यादव की सरकार है या मुसलमान की सरकार है, ये मैं इस बात पर विराम दे के बोलना चाहूँगा, ये बात बिल्कुल गलत है। और ब्राह्मणों के लिए भी गौरव की बात ये होनी चाहिए, क्योंकि भाई भगवान परशुराम जो हैं उन्होंने बहुत प्राइवेट सेक्टर को बेच दिया जा रहा है। ये अंबानी अडानी है क्या प्रधानमंत्री? प्रयागराज के अंदर पांच पांच ब्राह्मण परिवार के पांच सदस्यों की हत्या हो गई, कोई सुनवाई नहीं हुई।
जी, जी।
तो उसके बाद जो पुलिस प्रशासन है एक तरफा एक तरफा पक्षपात कर रही है। हिंदू हैं, मैं बिल्कुल खुश हूँ कि मेरा राम मंदिर बन रहा है, भगवान राम की जन्मभूमि पे राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, लेकिन मैं अपने मुसलमान भाइयों को क्यों निराश करूं?
जी, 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 जी। जी।
उनका भी तो मस्जिद बनेगा, मैं बराबर का हिस्सेदार रहूंगा उनकी खुशी में। ये जो mayawati जी की सरकार है, बहुजन samajwadi party, जिन्होंने नारा लगाया था तिलक तराजू और तलवार इनको मारो जूते चार, अब वो आज ब्राह्मणों का साथ दे रही हैं कि ब्राह्मणों के पक्ष में बोल रही हैं कि जब फोन किया जा रहा है तो क्या है, ये यादव और मुसलमान की बात है। अरे भाई पीड़ित तो पीड़ित है, ये यादव है या मुसलमान है उससे क्या मतलब है आपको?
जी, जी। क्या मतलब?
ये बड़े लेवल पे न्यूज़ चैनल या कहीं भी नहीं आपको दिखाई देगा, प्रकाशित कोई नहीं करेगा।
हुँ।
किस कोरोना संक्रमित की मदद हुई या चाहे किसकी मदद हुई, आप मुझे बताइए।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये नमस्कार, मैं हूं मोहित और हमेशा की तरह एक बार फिर से आपकी नज़रें हट के डट चुकी हैं bharat ek soch पे। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं मौजूद हूं lucknow के सुशांत गोल्फ सिटी में। आपको एक घर दिखाना चाहूँगा, ये व्हाइट कलर की जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं ये uttar pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav जी का घर है। खैर सवाल ये है कि uttar pradesh के अंदर ब्राह्मणों पर जो इतने अत्याचार हो रहे हैं, ये हवा आपने भी सुनी होगी कि लोग खूब चर्चा कर रहे हैं कि ब्राह्मणों पर योगी सरकार अत्याचार खूब करवा रही है। खैर हमारे हमारे साथ आज यहाँ पर मौजूद हैं तमाम ब्राह्मण कम्युनिटी के लोग, जो आज मैं इनसे बात करूंगा कि वाकई में uttar pradesh सरकार ब्राह्मणों पर अत्याचार कर रही है, क्यों भैया, क्या कहते हैं?
मैं आपका आभारी हूँ, आपने मुझे बोलने का अपने न्यूज़ चैनल पे मौका दिया है।
जी, जी।
मेरा नाम यशवर्धन मिश्रा है। देखिए, आजकल आपकी नज़र में संज्ञान में आ रहा है, ये जो सरकार है एकदम जाति विरोधी, ब्राह्मण विरोधी और इंसानियत विरोधी है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ?
जी।
देखिए, ब्राह्मणों पे इतना अत्याचार प्रदेश में हो रहा है। प्रयागराज के अंदर पांच पांच ब्राह्मण परिवार के पांच सदस्यों की हत्या हो गई, कोई सुनवाई नहीं हुई।
जी, जी। हम्म।
विकास दुबे वाला कांड आपको पता होगा, ठीक है, जो उसकी गलती है मैं स्वयं मानता हूँ, अपराधी को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, लेकिन उससे रिलेटेड जो छोटा बच्चा है और जो महिला है, क्या पुलिस, uttar pradesh police की इतनी वो है कि उसको ज़मीन पे बैठा के हाथ ऊपर करा रहे हैं?
जी, जी। हम्म, हम्म। जी। जी, जी। हम्म।
क्या उस बालक की कोई गलती है? अगर वो बालक जब बड़ा होगा तो उसके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? जो पढ़ने वाला छात्र है उसके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, आप बताइए।
हम्म। जी, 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 जी।
ठीक है, तो ये बताइए, उसकी हत्या हो रही है, ब्राह्मण की कहीं सुनवाई नहीं है प्रदेश के अंदर।
जी, जी।
कहीं भी देखिए आप जाइए, कहीं भी ब्राह्मण के नाम पे कोई सुनवाई नहीं है।
हर जगह हर जगह देखिए ठाकुर हैं या ठाकुरवादी सरकार है या ये जात विरोधी सर, ब्राह्मण विरोधी सरकार है ये।
अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जो लोग गलत अफवाह फैलाते हैं कि samajwadi party में ब्राह्मणों की या किसी वर्ग की नहीं है, वो एक यादव की सरकार है या मुसलमान की सरकार है, ये मैं इस बात पर विराम दे के बोलना चाहूँगा, ये बात बिल्कुल गलत है। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी akhilesh yadav जी ने ब्राह्मणों के लिए इतना काम किया। जनेश्वर मिश्रा जी जिन्हें छोटा लोहिया बोला जाता है, उनके नाम पे गोमती नगर स्थित, गोमती नगर विस्तार स्थित जनेश्वर मिश्रा पार्क बना है और उनके कार्य के बारे में सबको बहुत अच्छे से पता होगा।
हम्म हम्म हम्म। जी जी।
ब्राह्मणों में पहली बात यूनिटी हमारे में एकता इसलिए नहीं बन पाती है कि जो विभिन्न दल हैं जो वो एक दूसरे को भटकाने का कार्य करते हैं।
हम्म। अच्छा, विभिन्न दल बोले तो कौन कौन से?
अब जैसे आपके संज्ञान में है भारतीय जनता पार्टी है, जो ये ये जो mayawati जी की सरकार है, बहुजन samajwadi party, जिन्होंने नारा लगाया था तिलक तराजू और तलवार इनको मारो जूते चार, अब वो आज ब्राह्मणों का साथ दे रही हैं कि ब्राह्मणों के पक्ष में बोल रही हैं कि ब्राह्मणों का हम लोग शुरू से दायित्व दिए हैं, शुरू से प्रायोरिटी में अपने रखे हैं।
जी जी। हम्म हम्म। मिश्रा जी, अभी जो ये परशुराम जी की मूर्ति लग रही है lucknow में, तो क्या इसको देखते हुए ब्राह्मण समाज samajwadi party की तरफ झुकेगा?
जी। जी जी जी। नहीं, झुकने या ना झुकने की बात नहीं है, इसके लिए मूर्ति नहीं लग रही है।
हम्म। हम्म हम्म।
पहली बात तो ये ये इसलिए नहीं है कि हम ब्राह्मणों को एकत्रित कर रहे हैं, वो हिंदू धर्म के लिए एक सम्मान की बात है, राजनीति नहीं है, वो हिंदू धर्म के सम्मान की बात है और ब्राह्मणों के लिए भी गौरव की बात ये होनी चाहिए, क्योंकि भाई भगवान परशुराम जो हैं उन्होंने बहुत बहुत हमारे पूर्वज से लेके हर कोई जानता है, भगवान की पूजा तो स्वयं हर कोई करता है, ठीक है।
हाँ, मतलब कि राजनीति के लिए नहीं है वो। हम्म हम्म। बिल्कुल, जी जी। हम्म हम्म। जी जी। हम्म।
तो भगवान की मूर्ति बनने पे तो किसी को कोई जातिवाद या कुछ नहीं, उस एंगल से नहीं देखना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
ये एक भगवान की मूर्ति बैठाई जा रही है 108 फीट की, जो कि एक बहुत अच्छा कार्य है और जिससे जिससे भाई आने वाले समय में लोग देखेंगे एक अच्छा आकर्षण का केंद्र बनेगा।
हम्म हम्म। जी जी। अभी अभी 2022 का चुनाव आ रहा है उत्तर प्रदेश में, तो क्या लग रहा है कि ये जो चुनाव आ रहा है कि ये जो ब्राह्मण लोग हैं अब की बार BJP को छोड़कर अन्य दल में जाना पसंद करेंगे, जैसे bsp हो गया, samajwadi party हो गया, ऐसा कुछ होगा क्या अब की बार?
जी सर, जी जी। जी। जी, मेरे हिसाब से मैं ये बोल सकता हूँ कि BJP जो है, भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो कार्य कर रहे हैं उनकी कोई सुनवाई नहीं है। अगर मैं पीड़ित हूँ तो मैं मैं दूसरे दल का नहीं बता सकता हूँ कि मैं दावे के साथ कह सकता हूँ अगर यही हाल रहा तो ब्राह्मण भारतीय जनता पार्टी कभी नहीं सपोर्ट करेंगे भविष्य में।
हम्म। अगर जो ये सिचुएशन रही,
ये सिचुएशन जो करंट में तत्काल में आप देख रहे हैं ये रही तो ब्राह्मण आगे चल के कभी भारतीय जनता पार्टी को समर्थन नहीं देंगे।
हाँ, हम्म हम्म। भारतीय, यहाँ पर तमाम सारे लोग हमारे साथ भाई मौजूद हैं, क्या करें भैया, बोल रहे हैं कि ब्राह्मण लोग सपोर्ट नहीं करेंगे BJP पार्टी का, ऐसा कुछ होगा?
बिल्कुल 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 सही बात है सही बात।
नहीं सपोर्ट करेंगे?
बिल्कुल नहीं सपोर्ट करेंगे।
अगर व्यवसायिक आदमी है कोई जिनको तमाम तरीके से लूट गया, जिसका किसी किसी का बिजनेस नहीं हो पा रहा है,
हम्म हम्म हम्म।
जी जी।
ठीक है, जीएसटी लाए हैं, जीएसटी के दायरे में जो इस छोटे व्यवसायी हैं उनको ले आ दिए हैं।
हम्म हम्म।
अब जिनकी सालाना आय बहुत कम है, जो मेहनत करके अपना पालन पोषण करता है, जो छोटा व्यापारी है, चाहे किसी क्षेत्र में देख लीजिए, अब वो अब वो किस तरीके से हज़ार टैक्स बढ़े, जिसका जिसका स्टेट दूसरे स्टेट से काम नहीं है, एक्साइज टैक्स नहीं है, तो सारे टैक्स को एक दायरे में ला दिया गया है जीएसटी के द्वारा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म
तो किसी क्षेत्र में जहाँ टैक्स कम लगता था पहले, अब उस व्यवसाय में भी ऑटोमेटिकली जो टैक्स है बढ़ गया है।
ठीक है।
तो आप बताइए, जब आदमी कमा नहीं पाएगा, बिजनेस नहीं कर पाएगा, तो तो क्या करेगा बताइए।
हम्म।
और जितना भी हमारा रेलवे स्टेशन ले लीजिए, चाहे जो भी चीज़ है, बड़ी बड़ी इमारतें हैं, सब प्राइवेट सेक्टर को बेच दिया जा रहा है।
हम्म हम्म।
ये अंबानी अडानी है क्या प्रधानमंत्री हमारे देश के, वो हैं क्या, आप उनको बेच दे रहे हैं सारी चीज़ें?
एक ब्राह्मण होने के नाते आप मिश्रा जी, एक ब्राह्मण होने के नाते क्या आप BJP के सपोर्ट अब कभी नहीं करेंगे?
जी नहीं, मैं मैं तो कभी नहीं करूँगा। हमारे साथ बहुत अत्याचार हुआ है, हम बहुत पीड़ित हैं।
नहीं, अत्याचार में मैं जानना चाहता हूँ, देश जानना चाहता है, क्या अत्याचार आप पे किए गए हैं?
देखिए, मैं हाल ही का कहानी बता सकता हूँ। एक ब्राह्मण लड़का था गोरखपुर क्षेत्र में, उसके साथ उसके साथ कुछ अन्याय हुआ था किसी ठाकुर से और धर्म के और जाति के लोग थे।
जी जी। हम्म हम्म।
तो जब उसे गया ले ले गया गया ले गया गया थाने के अंदर, तो बात क्या हुई कि ठाकुर है ये ब्राह्मण है, अगर किसी अगर उत्तर प्रदेश पुलिस या किसी आदमी को ये बोलना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। मैं मैं एक मिनट के लिए मैं मैं एक मिनट के लिए रोकना चाहूँगा और मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा, ये भाई साहब वो हमारे साथ मौजूद हैं जो akhilesh yadav के घर के बगल में रहते हैं।
जी
पूरी कहानी ये बता रहे हैं। खैर आगे बताइए भैया। हम्म।
जी सर, तो उसके बाद जो पुलिस प्रशासन है एक तरफा एक तरफा पक्षपात कर रही है। इसी तरह एक और घटना हुई हमारी गोरखपुर के अंदर, यादव मुस्लिम दो लोग की बात नहीं थी, आपस में दो दोस्त हैं जैसे हम और भैया हैं, तो उनके बीच में अगर बहस हो गई है तो जो थाने में पुलिस अपने संज्ञान में लिया, तो जब जब फ़ोन किया जा रहा है तो क्या है, ये यादव और मुसलमान की बात है।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म। ओके।
अरे भाई, पीड़ित तो पीड़ित है, ये यादव है या मुसलमान है उससे क्या मतलब है आपको?
जी जी जी। क्या मतलब है? बिल्कुल।
आप अपनी कार्रवाई अपने कानूनी ढंग से करेंगे कि यादव और मुसलमान देख के करेंगे?
हम्म हम्म हम्म।
हाँ, अगर ये सब पक्षपात होगा तो हम लोग कहाँ जाएंगे भैया?
ये सारी समस्याएं देखते हुए
ये सारी समस्याएं जो ग्राउंड लेवल पे है, ये बड़े लेवल पे न्यूज़ चैनल या कहीं भी नहीं आपको दिखाई देगा, प्रकाशित कोई नहीं करेगा ये चीज़।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
ये सब चीज़ है जो ग्राउंड लेवल की बातें हैं, जिसको कोई समझ नहीं पाता है।
जी जी। हम्म हम्म।
लेकिन ये सब छोटी छोटी चीज़ों से लेकर हर जगह परेशानी झेलना पड़ रहा है।
हम्म हम्म। बोलिए।
मैं बोलना चाहूँगा कि देखिए, वोट एक बहुत बड़ी चीज़ है जो अपने हाथ में है, ठीक है।
जी जी।
आगे चुनाव 2022 में आने वाला है और यही मौका है कि अगर आदमी अभी से सोच समझ के अपना देख के कि कौन मेरे लिए सही है कौन गलत है, अगर अभी से थोड़ा दिमाग लगा के सोच ले और तब जाके मतदान करे, तो मुझे नहीं लगता है कि भविष्य में ऐसी जो गलती अभी परिस्थितियां बनी हुई हैं वो आगे रहेंगी।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अभी आपका कोरोना चल रहा है, महामारी चल रही है, पीएम केयर्स फंड में करोड़ों रुपए, अरबों रुपए डोनेट हुए।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
मैं ये जानना चाहता हूँ कि पीएम केयर्स फंड को आईटीआर के दायरे में क्यों नहीं लाया गया, आईटीआई के दायरे में क्यों नहीं लाया गया? राइट टू इन्फॉर्मेशन, उसकी जानकारी हम क्यों नहीं ले सकते हैं? उसका ऑडिट क्यों नहीं हो सकता है?
जी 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 जी। हम्म।
भाई एक पैसा अगर हम हम कुछ करते हैं, व्यवसाय करते हैं, तो हम सरकार को अपना पूरा विवरण देते हैं।
हम्म
अब इतने बड़े पैमाने पे जो डोनेशन हुआ है, वो आदमी का मेरा, हम डोनेट किए हैं तो मेरे जानने का हक है कि मेरा पैसा आखिर गया कहाँ, किस कोरोना संक्रमित की मदद हुई या चाहे किसकी मदद हुई, आप मुझे बताइए।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 हम्म। तो ये चिट्ठा क्यों नहीं सामने लाते हैं सर?
देखिए मेरे, मैं चाहता हूं कि लोग जब साथ में एकजुट होकर इस आवाज़ को आगे तक ले जाएंगे तो इसका भी निकलेगा रिजल्ट।
हम्म हम्म।
लेकिन अभी जो है लोग विभिन्न तरीके से भरमाने का कार्य हो रहा है। राम मंदिर बनी है, आप जा रहे हैं भूमि पूजन करने, आप योगी जी हैं मुख्यमंत्री हमारे उत्तर प्रदेश के, रा, राम मंदिर बनी है, तो ये बताइए जब राम मंदिर बनी है तो कल को मस्जिद भी तो बनेगा, पाँच एकड़ ज़मीन है, कल को मस्जिद भी तो बनेगा।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और मुख्यमंत्री पद का क्या मतलब होता है? आप उनको सहार रहे हैं तो उनको भी सहारिए भाई। जब विवाद एक तरफा या तो आप ख़त्म कर रहे हैं, हिंदू हैं, मैं बिल्कुल खुश हूँ कि मेरा राम मंदिर बन रहा है, भगवान राम की जन्मभूमि पे राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, लेकिन मैं अपने मुसलमान भाइयों को क्यों निराश करूं?
हम्म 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 हम्म। जी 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 जी। बेशक बेशक।
उनका भी तो मस्जिद बनेगा, मैं बराबर का हिस्सेदार रहूंगा उनकी खुशी में।
हम्म हम्म हम्म।
हमारे साथी आज हमारी खुशी में हिस्सेदार हैं तो मैं भी रहूंगा, लेकिन एक मुख्यमंत्री को ऐसा बयान नहीं देना चाहिए कि एक तरफा नहीं देना चाहिए कि उनसे पूछा गया, ये आज तक न्यूज़ द्वारा उनसे पूछा गया, मैंने देखा इंटरव्यू उनका, तो उनके द्वारा ये बोला जा रहा है कि मुझे बुलाए मैं नहीं जाऊंगा, मुझे नहीं बुलाया जाएगा मैं जाऊंगा भी नहीं।
एक तरफा नहीं जाना चाहिए। हम्म हम्म। और योगी जी ऐसा बोले।
एक मुख्यमंत्री उस पद, उस कुर्सी का, उस कुर्सी पे बैठ के ऐसा बयान मुझे ठीक नहीं लगा मेरे हिसाब से।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसा नहीं करना चाहिए, सबको एक साथ। samajwadi party एक ऐसी पार्टी है,
ये इनका तो नारा ही है सर, सबका साथ सबका विकास। मिश्रा जी क्या कहेंगे? इनका तो नारा ही है और ये ऐसा कर रहे हैं।
सबका साथ वाली बात हटा दीजिए और सबका हटा दीजिए, बस विकास अपना किस क्षेत्र में कर रहे हैं, अपने पॉकेट के क्षेत्र में कर रहे हैं कि अपने बैंक बैलेंस के क्षेत्र में कर रहे हैं।
हम्म हम्म। जी जी जी।
भाई मेरी ज़मीन है, अगर मेरी ज़मीन कोई छेक लेता है, मैं पुलिस के पास जाऊं, पुलिस मेरी सुनवाई ना करे तो मैं प्रताड़ित हूं भाई, मैं किसके पास गुहार लगाऊंगा?
हम्म हम्म। हम्म। जी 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 जी।
मैंने जिसको वोट दिया मैं उससे जाके बोलूँगा कि साहब मेरी मदद करिए, जब वहाँ से मुझे मदद नहीं मिलेगी तो मैं किसके पास जाऊँगा? तो मैं प्रताड़ित हूँ एक तरह से, मेरी सुनवाई नहीं है इस सरकार में।
हम्म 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 हम्म। 2022 में ब्राह्मण समाज अब की बार samajwadi party की तरफ जाएगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल ये कोशिश है, हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं कि अपने भाइयों को, पूरे समाज को समझाने का कार्य करें कि हमारे लिए क्या सही है क्या गलत है।
हम्म हम्म हम्म।
वो हमें खुद पहचानना, हमें कोई और अपनी आंख से नहीं दिखा सकता, हमें खुद देखना है इस चीज़ को अपने नज़रिए से और इस चीज़ को समझने का काम करना है और एकजुट होके जो है इस सरकार को दिखा देना है।
हम्म हम्म।
चुनाव नज़दीक है, अब वो रिजल्ट मिल जाएगा।
रिजल्ट मिल जाएगा। akhilesh yadav के पड़ोसी क्या कहते हैं, क्या कहते हैं भैया 2022 में uttar pradesh के अंदर अखिलेश जी आएंगे?
बिल्कुल आएंगे जी, सौ परसेंट आएंगे। हम लोग की यही उम्मीद है और हम लोग यही पक्ष लेके मेहनत कर रहे हैं कि अखिलेश भैया की सरकार ज़रूर आएगी uttar pradesh.
मेहनत कर रहे हैं uttar pradesh में। हाँ हम्म, क्या कहते हैं भैया आप, आएगी?
जी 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 आएगी ज़रूर।
ये सब भैया akhilesh yadav के पड़ोसी हैं, पड़ोस में ही रहते हैं, घर जैसा कि अभी आपको दिखा, अभी एक बार और दिखाते हैं। भैया क्या कहते हैं, akhilesh yadav की सरकार आनी है, कोशिश यही रही।
बिल्कुल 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 कोशिश तो यही है।
क्या कहेंगे भैया?
बिल्कुल भैया अखिलेश भैया की सरकार 2022 में पूर्ण बहुमत की सरकार बन रही है। एक बार फिर योगी जी अपने बोरिया बिस्तर लेके चले जाए अपने घर।
हम्म, अपने घर। भैया क्या कहेंगे सर?
जी बिल्कुल सही है।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। akhilesh yadav, मैं एक बार फिर से आपको मैं बता दूं कि आप जो हमारे पीछे ये बिल्डिंग देख पा रहे हैं वाइट कलर की, यही घर है akhilesh yadav का, यहीं पे वो रहते हैं अपने परिवार के साथ। खैर ये तमाम तरह की बातें जो akhilesh yadav के पड़ोसी बोल रहे हैं कि ब्राह्मणों पर आ, uttar pradesh में योगी सरकार अत्याचार पे अत्याचार कर रही है, क्या खैर अत्याचार हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं ये देखना हमारे ही लिए नहीं, आपको भी देखना लाजमी है। कौन आएगा 2022 में देखना अभी बाकी है। बने रहे हमारे साथ, देखते रहे bharat ek soch, क्योंकि ये खबर है आपके भारत की, आपके गांव की। कैमरा पर्सन सचिन के साथ मोहित, lucknow.